नमस्कार। आज हम लोग सीखेंगे किस तरीके से हमें अपनी स्टोरी बतानी चाहिए। देखिए, जब भी हम किसी व्यक्ति को प्लान दिखाने के लिए जाते हैं, हम उसका फॉलो अप करने के लिए जाते हैं, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करती है आपकी स्टोरी। आप उनको सारा प्लान दिखा देते हैं, उनका अच्छे तरीके से फॉलो अप भी करते हैं, लेकिन यदि आप उसके साथ में आप अपनी स्टोरी ऐड कर देंगे, आप उनको अपने बारे में बताएंगे, तो सामने वाला व्यक्ति आपके ऊपर ज्यादा भरोसा कर पाएगा और वो आपके साथ इस बिजनेस को करने का डिसीजन ले पाएगा। एक्चुअली होता क्या है, कोई भी प्रोस्पेक्ट, कोई भी व्यक्ति कंपनी से नहीं जुड़ता। या आप लोगों ने काफी सारे लोगों को कहते हुए सुना होगा कि लोग कंपनी से नहीं जुड़ते, लोग प्रोडक्ट से नहीं जुड़ते, लोग आपसे जुड़ते हैं। लोग किससे जुड़ते हैं? लोग आपसे जुड़ते हैं। और लोग आपसे कब जुड़ेंगे? जब वो आपके साथ में कनेक्ट कर पाएंगे। और लोग आपसे कनेक्ट करते हैं आपकी स्थिति को देखते हुए। जब उनमें कुछ सिमिलैरिटीज दिखाई देती हैं आप में और उनमें, तो फिर लोग आपके साथ जुड़ना पसंद करते हैं। यदि लोगों को ये लगता है यार ये तो मेरे जैसा ही है, यार इसमें तो ये बिल्कुल मेरी जैसी बात है, तो फिर लोगों को लगता है कि ये कर सकता है तो फिर तो मैं भी कर सकता हूँ। मैं हमेशा एक चीज बोलता हूं कि कोई भी व्यक्ति इस बिजनेस में हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो सकता है यदि उसका what, why and how clear हो जाए। काम क्या है, काम क्यों करना है और काम कैसे करना है। काम क्यों करना है वाला जो पार्ट है ना, वो उसे आपको देख के लगता है कि ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूं, इसने क्यों किया मैं क्यों करूं, ये सारी चीजें उसको समझ में आती हैं जब वो आपकी स्टोरी सुनता है। तो स्टोरी बहुत मायने रखती है लोगों को अपने साथ कनेक्ट करने के लिए। लेकिन सवाल ये उठता है कि सर स्टोरी में हम क्या बताएं? तो देखिए, जनरली यदि देखा जाए तो पहले भी हम लोगों ने आपको बताया और आज भी फिर मैं बताने की कोशिश करूंगा। वैसे तो जनरली हम बोलते हैं सिर्फ तीन चीजों में आप अपनी स्टोरी को बता सकते हो। तीन चीजें। नंबर एक आपका इंट्रोडक्शन, नंबर दो आपका अचीवमेंट, नंबर तीन आपका मैसेज। इस तरीके से आप अपनी एक्सपीरियंस शेयरिंग कर सकते हैं। लेकिन ये जो तीन चीजें हैं, इन तीन चीजों को भी आप अच्छे से कैसे बता पाए? आप विद इन द टाइम, जो वक्त आपको दिया गया है या जो वक्त आपके पास में, उसी वक्त में आप कैसे बताएं, उसके लिए यदि आप लोग सेवन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो आपका सीक्वेंस अच्छा होगा, आप अच्छे तरीके से सही सीक्वेंस में आप अपनी स्टोरी बता पाएंगे। आपने मुझे भी देखा होगा, मैं जब मेरी स्टोरीज बताता हूं, जब मैं मेरा क्लोजिंग करता हूं कभी भी, या आजकल आप मेरे प्लान के यदि वीडियो देखेंगे तो मैं प्लान के वीडियो को जो खत्म करता हूं, मतलब जो मैं प्लान फिनिश करता हूं, लास्ट में मेरी स्टोरी सुनाता हूं। और मैं स्टोरी सुनाता ही नहीं हूं, मैं स्टोरी दिखाता हूं, उसको मैं लाइव दिखाता हूं। देखो मैंने पहले ये किया, मैं वहां से हूं, पहले मैं ऐसा था, पहले मैं वो करता था, फिर मैंने ये किया, वो सारी चीजें मैं बताता हूँ। आप मेरा प्लान का कोई भी वीडियो उठा के देखो जिसमें मैंने प्लान दिखाया तो उसमें आपको लास्ट में मिलेगा मैंने क्लोजिंग में स्टोरी सुनाई है।
और वो जो मैं स्टोरी सुनाता हूं उस स्टोरी में वो सेवन स्टेप्स आपको दिखाई दे जाएंगे जो अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो जब भी आप अपनी स्टोरी बताएं किसी भी व्यक्ति को, जिससे कि वो आपसे अच्छे से कनेक्ट कर सके, अच्छे से रिलेट कर सके, तो वो सेवन स्टेप्स का ध्यान रखिएगा। स्टेप नंबर वन, सबसे पहले आप उस व्यक्ति को बताइए कि आप इस काम से पहले क्या करते थे। आप इस काम से पहले क्या करते थे। जैसे जनरली मैं बताता हूं कि मैं नौकरी करता था, मैं दस हजार रुपए महीने के इंस्टीट्यूट में नौकरी करता था। उससे पहले मैंने मेरी पढ़ाई कंप्लीट की। आप कभी भी सुनेंगे मुझे तो मैं यही बताऊंगा क्योंकि यही सच्चाई है। उससे पहले मैंने पढ़ाई कंप्लीट की और फिर मैं नौकरी कर रहा था मात्र दस हजार रुपए महीने की। वैसे ही आप अपना बताइए, आप इस काम में आने से पहले क्या करते थे, नंबर वन। नंबर टू, उस वक्त आपकी कंडीशन कैसी थी, उस वक्त आप फाइनेंशियली कितने साउंड थे, आपको क्या क्या तकलीफें थी, क्या क्या चीजें आपकी लाइफ में अच्छी हो रही थी, वो सारी चीजें गुड और बैड जो दोनों एस्पेक्ट थे आपके उस वक्त के, दोनों बताइए। आपको मैं खुद बोलता हूं, मैं एक इंस्टीट्यूट में था जहां हम लोग एयर होस्टेस और फ्लाइट स्टूवर्ट के लिए बच्चों को ट्रेन करते थे, एडमिन हुआ करता था, तो सम्मान तो था, लोग रिस्पेक्ट करते थे, बच्चे सम्मान करते थे, टीचर्स रिस्पेक्ट करते थे, लेकिन पैसे के मामले में देखा जाए तो पैसे का मामला बड़ा गड़बड़ था। दस हजार तो सैलरी थी और वो भी कभी इकट्ठे नहीं मिलते थे, वो भी टुकड़ों में मिलते थे। क्यों? क्योंकि इंस्टीट्यूट था और इंस्टीट्यूट्स में तनख्वाह ऐसी मिलती है। वहां यदि आपके बच्चों के एडमिशन्स होंगे तो तनख्वाह टाइम पे मिल जाएगी, बच्चों के एडमिशन नहीं हो रहे तो जो इंस्टीट्यूट का मालिक है वो दुखी करता ही करता है। ज्यादातर, कोई एक्सेप्शन एक दो केसों में नहीं कहता, लेकिन ज्यादातर इंस्टीट्यूट्स में यही चलता है कि लोगों को सैलरी तक टाइम से नहीं मिल पाती है। तो ये मेरे साथ में प्रॉब्लम थी, तो मैंने दोनों एस्पेक्ट्स बता दिए। तीसरी चीज आपको बताना है, जैसे ही ये बिजनेस आपके सामने आया आपका पहला रिएक्शन क्या था। मैं आपको मेरा रिएक्शन बताता हूं। मुझे डॉक्टर निशा भारती मैडम ने फोन किया, मुकेश जी आपसे कुछ बात करनी है। और सॉरी, मैडम से भी पहले फोन किया, मैडम के भाई थे, और मैडम के भाई थे प्लस जान पहचान के एक व्यक्ति थे डॉक्टर जसवंत निषाद। उन्होंने मुझे फोन किया, डॉक्टर जसवंत निषाद ने बोले कि आपसे मिलना है। कहाँ मिलना है? ग्रीन वैली रेस्टोरेंट में मिलना है। मैं, मेरा माइंड क्लिक कर गया कि ये कोई कंपनी वंपनी का प्लान दिखाने के लिए आए पक्का। और जैसे ही मुझे, मैं पहुंचा ग्रीन वैली रेस्टोरेंट पर, तो मैंने देखा वो टाई सूटेड बूटेड खड़े हुए हैं, और टाई सूटेड बूटेड खड़े हुए हैं मतलब ये मुझे पकड़ के लेके जाएंगे कहीं पे भी तो प्लान दिखवाने के लिए। और लिटरली सुनिए, मैं वहां से भाग गया, मैं गया ही नहीं अंदर। मैं ये बोल के वहां से भाग गया, ये मेरा पहला रिएक्शन था कि मैं अभी इंस्टीट्यूट के लिए लेट हो रहा हूं, बाद में मिलेंगे।
समझ में आ रहा है? ये मेरा पहला रिएक्शन था। और उसके बाद में फिर मुझे डॉक्टर निशा भारती मैडम ने शाम को फोन किया। सुबह उन्होंने फोन किया, जसवंत निषाद ने, मैं भाग गया, मैं गया ही नहीं। शाम को निशा भारती मैडम ने फोन किया, मुकेश जी आपसे मिलना है, आप कहाँ हो? मैंने कहा मैडम इंस्टीट्यूट में हूँ। बोले मिल तो सकते हैं आप, करना मत करना। मैंने कहा चलो ठीक है मैडम, देखते हैं, मैं फ्री होके कॉल करता हूँ आपको। फिर मैं फ्री होके गया, फिर मैडम के साथ मैं रूबी होटल में बैठा, वहां मैडम ने मुझे सुनने के लिए तैयार किया। फिर हम लोग होटल एवेन्यू गए, वहां जाके फिर मुझे ये पूरा प्रेजेंटेशन दिखाया। तो ये मेरा पहला रिएक्शन था इस बिजनेस को लेके। मतलब मैं उतना ज्यादा पॉजिटिव नहीं था कि एकदम से मैंने फटाक से जाके देख लिया और इस बिजनेस को करना चालू कर दिया, राइट। तो इसी तरीके से आप अपना पहला रिएक्शन उनको बताइए, आपके साथ क्या हुआ था जब आपके सामने ये बिजनेस आया तो आपको कैसा लगा, राइट। तो ये चीज उनको बतानी है। पॉइंट नंबर फोर, फिर ऐसी कौन सी चीज थी जिसने कि आपको इस बिजनेस को करने के लिए मोटिवेट किया, कन्विंस किया, ऐसी कौन सी चीज थी? मैं आपको, जब मैंने इस बिजनेस को देखा तो मुझे किस चीज ने मोटिवेट किया था? बिजनेस देखा और बिजनेस के साथ साथ मैंने इन लोगों की इनकम देखी। मैंने इन लोगों की, जो लोग मुझे बिजनेस प्लान दिखा रहे थे, मैंने उनके टीडीएस सर्टिफिकेट्स देखे और मैंने पैसा आता हुआ देखा। और जब मैंने इनको पैसा आता हुआ देखा तो फिर मुझे एक चीज समझ में आ गई, यार इनको आ रहा है तो पैसा तो मुझे भी आ सकता है और पैसा तो मुझे भी चाहिए, पैसे की नीड तो मेरी फैमिली को भी है। और फिर मैंने इस बिजनेस को स्टार्ट किया कि जब इनको पैसा आ रहा है तो पैसा तो मुझे भी आ सकता है। तो ये मेरी चौथी चीज थी। पांचवी चीज, फिर आप उनको बताइए अब तक के आपके इस बिजनेस से अचीवमेंट्स क्या क्या रहे, आपने बिजनेस स्टार्ट करने के बाद अब तक इस बिजनेस से क्या क्या पाया, क्या क्या कमाया, क्या क्या मिला आपको, वो सब कुछ बताइए। आपको फॉरेन ट्रिप्स मिले, आपने गाड़ियां खरीदी, आपने घर खरीदा, आपने अच्छा पैसा कमाया, आपने पर्सनालिटी कमाई, आपने अच्छी सोच कमाई, आपको जो कुछ भी आज तक मिला है वो सब कुछ बता दीजिए। ये है step number five. Step number six, अब आपके आगे का लॉन्ग टर्म विजन क्या है, आपका शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म विजन क्या है, अब आप इस बिजनेस से आगे क्या करने वाले हो। तो अक्सर आपने देखा होगा, मैं बताता हूँ लोगों को, ये मैंने गाड़ियां खरीदी, ये किया, वो किया, और आगे भी बताता हूँ, अब मैं लैंड रोवर डिस्कवरी लूंगा, ये मेरा टारगेट है, मुझे एक यूनिवर्सिटी बनानी है, ये मेरा टारगेट है, मुझे बहुत सारे लोगों को बिजनेस में आगे बढ़ाना है, ये मेरा टारगेट है। तो मैं क्या करता हूँ, आगे का बताता हूँ। ऐसे ही आप लोगों को भी बताना है आपका लॉन्ग टर्म विजन, इस बिजनेस से आप अब क्या करने वाले हो आने वाले टाइम में। और लास्ट में आपको बताना है कि आप आपके जो प्रोस्पेक्ट्स हैं उनके प्रति और अपनी टीम के प्रति कितने कमिटेड हैं, उनके लिए आप क्या करने वाले हो।
आप अपनी टीम के लोगों के लिए क्या करने वाले हो? तो आप बताते हो मैं मेरी टीम के लोगों को आगे बढ़ाने के लिए पूरी तरीके से मदद करूँगा। आप हमारे साथ इस बिजनेस में आते हैं तो मैं आपको सपोर्ट करूँगा, हमारी टीम आपको सपोर्ट करेगी। अपना कमिटमेंट दिखाइए उनके प्रति जो लोग आपके सामने बैठे थे कि अब मैंने तो ये ले लिया, अब ये मुझे आपको दिलवाना है, अब ये आपके साथ होना चाहिए, ये मेरा टारगेट है। तो ये इस तरीके से सेवन स्टेप्स में आपको अपनी स्टोरी पूरी खत्म करनी है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, आप जब भी अपनी स्टोरी बताएँगे, स्टोरी में तीन चीजें तो जरूरी होनी चाहिए। नंबर एक, एनर्जी। जब भी आप बोलेंगे ना पूरे एनर्जी के साथ बोलेंगे। नंबर टू, कॉन्फिडेंस, पूरे आत्मविश्वास के साथ बोलेंगे। एंड नंबर थ्री, इमोशंस, पूरे इमोशंस के साथ बोलेंगे। यानी एनर्जी, कॉन्फिडेंस एंड इमोशंस के साथ में आप अपनी बात को रखेंगे। और इसमें एक चौथी चीज और मैं ऐड करना चाहूँगा, सच बोलेंगे एंड सच बोलेंगे। कोई भी ऐसी चीज नहीं बोलेंगे जो आपके साथ नहीं हुई हो, कोई भी ऐसा कमिट नहीं करेंगे जो आप पूरा ना कर सके। यदि इस तरीके से आपने विद इन द टाइम आपने अपनी सामने वाले व्यक्ति को अपनी स्टोरी सुना दी, विश्वास मानिए सामने वाला व्यक्ति आपसे रिलेट भी होगा, आपसे कनेक्ट भी होगा और आपके साथ इस बिजनेस की शुरुआत भी करेगा। तो ये लोगों को बिजनेस में ज्वाइन करने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है, उनको डिसीजन तक पहुँचाने के लिए कि आप उनको अपनी स्टोरी बताइए और इस तरीके से बताइए, और टाइम का विशेष ध्यान रखिएगा। यदि कहीं आपको वक्त मिल रहा है सिर्फ एक से दो मिनट, तो आपको अपनी इसी स्टोरी को एक से दो मिनट यानी गागर में सागर भरना है। कहावत सुनिए, गागर में सागर भरना यानी कम समय में अपनी इसी बात को रखना। यदि आपको चार से पाँच मिनट मिली है तो आपको यही बात चार से पाँच मिनट में बोलनी है। उस तरीके से आपको अपनी स्टोरी को थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है। और यदि आपको दस से बीस मिनट मिली है, पंद्रह मिनट मिली है, तो फिर आपको अपनी स्टोरी को, इसी स्टोरी को, इन्हीं सेवन स्टेप्स को थोड़ा एलेबोरेट करते हुए दस से पंद्रह मिनट में आपको अपनी स्टोरी सुनानी है। लेकिन एक बात का ध्यान विशेष रहे, जितना समय आपको मिला है उस समय के दो से तीन सेकंड पहले ही आपको अपनी बात को खत्म कर देना है। यानी आपको दो मिनट मिली है तो एक मिनट पिचानवे सेकंड में आपकी बात खत्म। पिचानवे second in the sense one minute fifty five second. यदि आपको पाँच मिनट मिली है तो चार मिनट पचपन सेकंड में बात खत्म। दस मिनट मिली है तो नौ मिनट पचपन सेकंड में आपकी बात खत्म। यानी कम से कम दो चार पाँच सेकंड पहले आपकी बात खत्म हो जानी चाहिए। इस बात का आपको विशेष रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, जिसको यदि आपने लिया, आपने अडॉप्ट किया, तो फिर आपको हंड्रेड परसेंट आपको क्लोजिंग आने ही वाली है। तो अभी मुलाकात होगी आपको से नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।